RCM THE DREAM WORLD, transforming lives, transforming India, where dreams come true. Come join with us.
आ, मैं थोड़ा सा अपने बारे में सर, मैं पिछले 21 साल से इस बिजनेस को कर रहा हूँ। लोअर मिडिल क्लास फैमिली से हूँ, 1500 रुपए की नौकरी करता था जब मैंने RCM business को शुरू किया। साइकिल से शुरुआत करके और पांच-पांच गाड़ियों तक मैं पहुंचा, एक छोटे से घर से शुरुआत करके, और आज जिस घर में रहता हूँ उस घर की कीमत 7 करोड़ रुपए है। बहुत कुछ मिला है, आप सबको पता है, बट आज मैं थोड़ा सा बात करता हूँ। अगर आप लोग मेरे को सक्सेस मानते हैं, अगर आप मानते हो कि आप इस बिजनेस में सफल हैं, तो मेरी सफलता के पीछे 5 चीजों का रोल है सर। उसको थोड़ा सा आप ध्यान से सुनना। वो 5 चीजें मैंने डे 1 से किया, उनके ऊपर डे 1 से काम किया, और जो भी साथी सिस्टम के अंदर आगे बढ़ना चाहते हैं, तो मैं चाहता हूं सर वो 5 चीजें आपके अंदर भी रहनी चाहिए। पॉइंट नंबर 1 है ना, जैसे मैंने RCM business को ज्वाइन किया आज से 21 साल पहले, वो RCM कुछ अलग था। उस समय RCM में ज्यादा कुछ नहीं था, लेकिन डे 1 से इस बिजनेस में सख्त मेहनत की, और वो सख्त मेहनत 21 साल नहीं की सर, वो सख्त मेहनत 5 साल की। पहली मीटिंग में ओपी शर्मा जी ने बताया था 5 साल का बिजनेस है, 5 साल में आपको जीवन बदल देगा, रिटायर कर देगा, और 5 साल तक खूब मेहनत की। मेरे को आज भी याद है, रॉयल्टी से पहले, रॉयल्टी से पहले जो मेरा बिजनेस था वो 6 से 7 स्टेट में था। मैं रॉयल्टी अचीवर नहीं बना था, बट उससे पहले मेरा 6 से 7 स्टेट में बिजनेस था। ज्वाइनिंग के चौथे महीने मेरा बिजनेस मेरे घर से 2000 किलोमीटर दूर चला गया, और मैं हर महीने वहां 2000 किलोमीटर दूर जाता था। कोई भी चीज है ना सर, वो लॉटरी में नहीं मिलती जीवन में, उसके लिए आपको बेस बनाना पड़ता है, उसके लिए आपको काम करना पड़ता है। आप सोच के देखो सर, मैं बहुत सारे लीडर्स को देखता हूं इस बिजनेस में काम करते हुए, लेवल आ जाते हैं लेकिन वो अपने एरिया तक सीमित रहते हैं, एक छोटे से दायरे में बंधे रहते हैं। लेकिन हमने ऐसा नहीं किया सर, डे 1 से इस बिजनेस को बाहर निकालने के ऊपर काम किया। और आप जिस चीज पे फोकस करोगे वो चीज हो जाएगा, आप जहां पे फोकस करोगे वो चीज हो जाएगा। तो डे 1 से मैंने इस बिजनेस को बाहर निकालने पे काम किया। रॉयल्टी से पहले 7 स्टेट में बिजनेस था, उसका रिजल्ट है रॉयल्टी के ठीक 3 महीने बाद मैं टेक्निकल हो गया। अब बहुत सारे रॉयल्टी अचीवर है, मैं आप किसी को डिमोरलाइज नहीं कर रहा, डिग्रेड नहीं कर रहा, बट मैं आपको सच्चाई बता रहा हूँ। बहुत सारे रॉयल्टी अचीवर रॉयल्टी पे आने के बाद टेक्निकल में सालों साल लगते हैं। क्यों लगते हैं? वो बेस नहीं बनाते। तो रॉयल्टी से ठीक 3 महीने बाद टेक्निकल हो गया, उसके ठीक 3 महीने बाद बड़ी इनकम आना स्टार्ट हो गई। तो पहली खूबी ये रहा मेरी, मेरी कि मैंने सख्त मेहनत की इस बिजनेस में, और शुरुआत आपसे होती है। आप, आपके अपलाइन काम करेंगे, आपकी डाउनलाइन, आपकी टीम काम करेगी, उसके रिजल्ट अपलाइन को मिलेंगे, उसके रिजल्ट टीम को मिलेंगे। पॉइंट नंबर 2, सेकंड पॉइंट है, मैंने इस बिजनेस में आज, आज भी मेरे को याद है, कभी भी किसी भी चीज के लिए उम्मीद या भरोसा नहीं रखा कि मेरे लिए ये अपलाइन ये कर दें, मेरी टीम, अ, ये कर दे। अ, कभी पूछना सर व्हाट्सएप से, आज तक एक सिंगल ज्वाइनिंग मैंने व्हाट्सएप से ना मांगी ना ली। जो हेल्प चाहिए व्हाट्सएप से वो, वो हंड्रेड परसेंट सर ने मेरी हेल्प की। कोठारी साहब से जो हेल्प चाहिए थी, मीटिंग चाहिए, काउंसलिंग चाहिए, ट्रेनिंग चाहिए, वो सब कुछ सभी अपलाइंस ने मेरे लिए किया। बट ज्वाइनिंग की हेल्प, टारगेट मंथ में कंट्रीब्यूशन की हेल्प या कोई और चीज की हेल्प कभी उम्मीद की नहीं। मेरे को लगा देखिए आपका बिजनेस जहां से आप जुड़े हैं ना वहां से आपका बिजनेस शुरू होता है, और आप अगर उम्मीद कर रहे हैं तो इसका मतलब आप इस बिजनेस को अपना बिजनेस नहीं मान रहे, इसलिए आप उम्मीद कर रहे हैं। तो ऐसा मैंने कुछ नहीं किया। पॉइंट नंबर तीन, माहौल में रहा सर, जब भी मेरे को मौका मिला माहौल में जाने का मैं गया। तीन महीने हुए थे और मेरा नौ सौ कुछ रुपए का चेक था, शायद नाइन जीरो सेवन, नौ सौ सात रुपए का चेक था। और कंपनी ने एक प्रोग्राम रखा माउंट आबू में, मेरे जीवन का पहला प्रोग्राम था वो। कंपनी ने एक माउंट आबू में प्रोग्राम रखा, पंद्रह सौ रुपए फीस थी उसकी, रजिस्ट्रेशन फीस पंद्रह सौ रुपए, यानी पंद्रह सौ रुपए दे के आप उस प्रोग्राम को अटेंड कर सकते थे। पंद्रह सौ रुपए होते नहीं थे तो वो पंद्रह सौ रुपए का अरेंज करके मैं उस माउंट आबू के प्रोग्राम में गया और जो वहां से मिला, एक दिन में सर कुछ नहीं हुआ, समय लगा है, सीखने में समय लगा है, सोच को बड़ी करने में, विजन बनने में समय लगा है। जब भी मौका मिला माहौल में जाने का, जब भी मौका मिला मीटिंग में जाने का, जब भी मौका मिला अपलाइन के साथ रहने का, जब भी मौका मिला हिल टूर पे जाने का, जैसे भी किया, जो भी करना पड़ा, बट उस मौके को छोड़ा नहीं। माहौल दुनिया में सबसे बड़ी जो चीज उस व्यक्ति को मिलती है जो माहौल में रहता है। देखिए एक चीज बोली जाती है, आप जैसा बनना चाहते हैं ना, आप वैसे लोगों के साथ रहना शुरू कर दो। आप कोई आदमी शराब नहीं पीता, अगर वो शराबियों के साथ रहना शुरू करेगा तो डेफिनेटली तीन महीने बाद वो बोतल खोलना स्टार्ट कर देगा। जो जुआ नहीं खेलते, अगर वो जुआरियों के साथ रहते हैं, कुछ समय के बाद वो भी जुआ खेलना स्टार्ट करते हैं। बाबा बनना है तो बाबा के साथ रहते, बाबा बन जाते हैं। तो माहौल का बिजनेस है सर ये, जब भी मौका मिले अपलाइन के साथ, और जैसा आप बनना चाहते हैं आप वैसे लोगों के साथ में जब भी मौका मिले उस मौके को छोड़ना नहीं चाहिए। पॉइंट नंबर चार, जो सिस्टम ने कहा मैंने उस काम को हमेशा किया। मेरे को अच्छा लगा नहीं लगा, लेकिन जो सिस्टम बोलता था ना उस काम को मैं करता था, है ना। ये चीज हमारे अंदर भी रहनी चाहिए सर। हमें क्या अच्छा लगता है उससे आपका आरसीएम नहीं चलेगा। सिस्टम को क्या जरूरत है, इस सिस्टम की डिमांड, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है, उससे आपका आरसीएम चलेगा। कुछ लोगों को डायमंड क्लब करना अच्छा नहीं लगता, वो नहीं करते, नहीं करते तो सर वो खुद अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारते हैं। अपलाइन का लॉस होता है, बट ना के बराबर होता है। मेन जो मेजर लॉस होता है हमारा होता है। सिस्टम जिस चीज के लिए अलाउ करता है, सिस्टम सिस्टम जिस चीज को बोलता है, मीटिंग के लिए बोलता है मीटिंग में आना चाहिए, ट्रेनिंग के लिए बोलता है ट्रेनिंग के अंदर आना चाहिए, टारगेट के लिए बोलता है टारगेट के ऊपर काम करना चाहिए, टीम को डेवलप करने के लिए बोलता है टीम को डेवलप करना चाहिए। तो सिस्टम जिस चीज के लिए, डायमंड क्लब के लिए बोलता है डायमंड क्लब करना चाहिए। तो सिस्टम ने आज तक जिस चीज के लिए अलाउ किया, जिस चीज के लिए बोला, मेरे को अच्छा लगा नहीं लगा, लेकिन मैंने उस पर काम किया। और पॉइंट नंबर पांच, मैंने आज तक भी, वो आज भी है मेरे लिए हमेशा, RCM बिजनेस को अपनी सबसे बड़ी प्राथमिकता पे रखा। डे वन से जैसे मैंने RCM को ज्वाइन किया था, पैसा बाद में आता है, पैसा बाद में आता है सर, तैरना बाद में आता है, पहले पानी के अंदर उतरना पड़ता है। तो पैसा तो बाद में, पैसा शुरू में थोड़ी आया, पैसा तो बाद में आया, लेकिन पहले दिन से बिजनेस प्राथमिकता पे है। मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, बहुत शानदार लीडर मेरे सामने बैठे हैं, बहुत शानदार टीम है, आप भी इस बिजनेस में ये पांच चीजें अपने अंदर लेके आए, प्राथमिकता पे रखें आप RCM बिजनेस को, अपनी टॉप प्रायोरिटी पे रखें। जो लोग जीवन में किसी भी फील्ड में आगे निकलते हैं ना सर, वो इसलिए आगे निकलते हैं, उस काम को अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी प्राथमिकता बनाते हैं। सचिन तेंदुलकर के लिए जिंदगी का सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या था? कभी आपने नहीं सुना होगा कि सचिन तेंदुलकर मैच खेलने नहीं आए। क्यों नहीं आए? उनके मामा के लड़के की शादी थी इसलिए नहीं आए। कभी नहीं सुना होगा। हुई होंगी उसके मामा के लड़के की शादी हुई होंगी सचिन तेंदुलकर के, और शायद वो मैच में होंगे। क्या इंपॉर्टेंट है सर मामा के लड़के की? कभी आपने अमिताभ बच्चन साहब को नहीं सुना होगा कि एक्टिंग करने नहीं आए कि उनके बुआ के लड़के की शादी थी। उनके भी घर में सारी चीजें होती हैं, बट उनके लिए प्राथमिकता क्या है सर? उनके लिए प्राथमिकता अपना क्रिकेट था, इसलिए वो क्रिकेट का भगवान है। तो कहने का मतलब आप भी इस बिजनेस को प्राथमिकता में छोटी छोटी चीजों में उलझे रहते हैं, मीटिंग को इग्नोर करते हैं, सिस्टम को इग्नोर करते हैं, टारगेट को इग्नोर करते हैं, मंथ को इग्नोर करते हैं, इसलिए हम लटके रहते हैं इस बिजनेस में। तो मैं आपसे यही उम्मीद करूंगा कि आप लटकेंगे नहीं सर, आप जिंदगी की सबसे बड़ी प्राथमिकता वैसे तो जीवन भर होनी चाहिए, लेकिन कम से कम तीन साल बना के रखें इस बिजनेस में। डेफिनेटली बिजनेस जीवन को बदल देगा। शुरुआत जैसे की थी, पंद्रह सौ रुपए महीना की नौकरी करता था जब मैंने RCM बिजनेस को शुरू किया, और पंद्रह सौ रुपए कमाने वाला व्यक्ति इस बिजनेस में पंद्रह लाख रुपए महीना कमाने लग जाता है। ये आठवां अजूबा नहीं है तो और क्या है? साइकिल पे चलने वाले लड़के के आगे, घर के आगे पांच पांच गाड़ियां खड़ी होती है सर, ये आठवां अजूबा नहीं है तो क्या है? और ये खाली मेरे साथ नहीं है सर, ये आप सबके साथ हो सकता है। प्रमोद सर कोई स्पेशल साधारण व्यक्ति हैं, जर्नैल सर साधारण, किरणपाल सर साधारण व्यक्ति हैं, पवन शर्मा सर साधारण व्यक्ति हैं, जितने टेक्निकल अचीवर हमारे बीच में सब साधारण व्यक्ति हैं, और साधारण लोग इस बिजनेस में कामयाब होते हैं। अगर आप आम आदमी हैं, साधारण व्यक्ति हैं, आप कामयाब हो सकते हैं। आपको दुनिया की कोई ताकत कामयाब होने से रोक नहीं सकती अगर आप इन चीजों को अपने अंदर लेके आते हैं।
कामयाबी के बारे में हम बात करते हैं सर थोड़ा सा। बहुत सारे लोग को लगता है कि आरसीएम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, बहुत सारे लोगों को लगता है कि क्या हो जाएगा, बहुत सारे लोगों को लगता है कि पैसा पैसे से क्या होगा। मैं थोड़ा सा बात करता हूँ सर, कामयाबी के लिए छह चीजें, मेरे वैसे तो बहुत सारी चीजों का रोल होता है कामयाबी में, लेकिन एक आदमी को, किस व्यक्ति को हम कामयाब व्यक्ति बोलेंगे, जिस व्यक्ति के अंदर कम से कम छह चीजें होंगी। अगर किसी व्यक्ति की जीवन में छह चीजें आ जाती हैं, उस व्यक्ति को हम बोल सकते हैं कि ये कामयाब व्यक्ति है, ये सक्सेसफुल व्यक्ति है। पहली चीज हमारी जिंदगी में होनी चाहिए, उसके बगैर कामयाबी की कल्पना नहीं की जा सकती। पैसा और पैसे से जितने भी चीजें दुनिया में खरीदी जा सकती हैं, पहली पहली कंडीशन है ये, पहली कंडीशन है पैसा और पैसे से खरीदी जाने वाली सारी चीजें। क्या क्या खरीदा जा सकता है? बड़ा सा घर खरीदा जा सकता है पैसे से, बड़ी बड़ी गाड़ियां खरीदी जा सकती है पैसे से, अपनी वाइफ के लिए ज्वेलरी खरीदी जा सकती है, बच्चों को फॉरेन टूर्स करवाए जा सकते हैं, पेरेंट्स का इलाज करवाया जा सकता है, दान दिया जा सकता है। जो भी पैसे से हो सकता है वो सारी चीजें हमारे पास होनी चाहिए। पहली कंडीशन है, ये कामयाबी नहीं है, ये कामयाबी का एक हिस्सा है। अगर आपके पास में सारी चीजें हैं, आपके पास में पैसे से जो भी चीजें खरीद सकते हैं और वो आपकी ऐसी हैसियत है कि आप उन सारी चीजों को खरीद सकते हैं, तो इसका मतलब कामयाबी की पहली कंडीशन को आपने कंप्लीट कर लिया। बहुत सारे लोग मेरे को बोलते हैं कि RCM बिजनेस में या network marketing बिजनेस में पैसे की बहुत बात की जाती है, पैसा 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 खुदा है क्या? और हम भी उनको बोलते हैं कि सर खुदा तो नहीं है। बिल्कुल आपकी बात सही है कि पैसा खुदा तो नहीं है, लेकिन खुदा की कसम खुदा से कम भी नहीं है। दोनों जिंदगियों को मैंने देखा है सर, एक वो जिंदगी जहां पे सौ सौ रुपए के लिए सोचना पड़ता था, एक वो जिंदगी है जहां पे हजारों लाखों करोड़ों के लिए भी नहीं सोचना पड़ता। बहुत अंतर है दोनों जिंदगियों में। तो पहला पैसा और पैसे से खरीदी जाने वाली सारी चीजें। दूसरी चीज है सर, इसके साथ साथ खाली पैसा है आपके पास में और सारी चीजें, गाड़ी बंगले हैं, कामयाब नहीं है। दूसरी चीज है, दूसरी कंडीशन है, आपके पास में टाइम की आजादी होनी चाहिए, फ्रीडम होनी चाहिए। अपनी मर्जी से अपनी जिंदगी को जिए, दूसरों की मर्जी से ना जिए। देखिए कुछ साथी हमारे बीच में, मैं भी जॉब करता हूँ, मेरे परिवार में बहुत सारे लोग जॉब करते हैं, मैं आ, किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, डिमोरलाइज नहीं कर रहा सर, लेकिन मैं एक चीज बोलता हूँ सर, अगर हम जॉब करते हैं ना, अपनी मर्जी से नहीं कर सकते, हम जीवन को नहीं जी सकते, हम अपनी मर्जी से सो नहीं सकते, हम किसी और की मर्जी से सोएंगे, हम अपनी मर्जी से उठ नहीं सकते। क्यों सोएंगे? मैं छोटा एग्जाम्पल देता हूँ। आपका मन नहीं कर रहा सोने का, लेकिन आपको पता है सुबह आठ बजे जाना है, उठ के आपको सोना पड़ेगा, आप अपनी मर्जी से उठ नहीं सकते। बहुत सारे साथी हैं जॉब करते हैं, उनके परिवार में शादियां होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, वो नहीं जा पाते क्योंकि उनको जॉब से छुट्टी नहीं मिलती।
समय की आजादी होनी चाहिए सर हमारे पास में। अपनी मर्जी से अपने जीवन को जिए, अपनी मर्जी से सभी कामों को, अपनी मर्जी से टाइम को इन्वेस्ट करें, अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाएं। उसमें किसी की मर्जी दूसरे की मर्जी नहीं चलनी चाहिए। तो ये दूसरी कंडीशन है। अगर आपके पास में टाइम की फ्रीडम है, इसका मतलब आप सेकंड पार्ट को क्लियर कर देते हैं। पैसा है और पैसे के साथ में आपके पास टाइम भी है, समय की आजादी है, समय नहीं समय की आजादी है। 24 के 24 घंटे को आप अपनी मर्जी से जी सकते हैं। तो दूसरी कंडीशन को कंप्लीट करते हैं। तीसरी चीज, लेकिन ये संपूर्ण कामयाबी नहीं हुई, संपूर्ण कामयाबी में और बहुत सारी चीजों का रोल है। तीसरी चीज है, आपको लोग जानते हो, पैसा समय तो है, लेकिन तीसरी चीज की भी जरूरत पड़ेगी सर। आपको लोग जानते हो, आपको लोग पहचानते हो, लोग आप जैसा बनना चाहते हो, लोग आपके पैर छूते हो, लोग आपको आशीर्वाद देते हो, लोग आपकी ऑटोग्राफ फोटोग्राफ लेते हो। ये ये चीजें बहुत बहुत जरूरी होती है। पहचान, नाम, इज्जत, सम्मान समाज में, ये सारी चीज आपके साथ होनी चाहिए। अब आपके पास पैसा है, पैसे से सारी चीजें, आपके पास टाइम की फ्रीडम है, आपको लोग जानते हैं, फिर भी कंप्लीट कामयाबी नहीं है। चौथी चीज है कामयाबी में, आपके जीवन में इन चीजों के साथ साथ एक और चीज होनी चाहिए जिसको हम बोलते हैं सुरक्षा, सिक्योरिटी। आप आपको एक चीज की गारंटी होनी चाहिए, गारंटी। आप सुबह उठो तो आपको श्योरिटी होनी चाहिए कि जो जिंदगी आज मेरी है, जो मेरे पास आज है, वो जिंदगी उससे बेहतर जिंदगी मेरे बच्चों के पास होगी। गारंटी होनी चाहिए, उससे बेहतर जिंदगी उनके बच्चों के पास होगी। बाकी दुनिया की कोई भी इंडस्ट्री, दुनिया का कोई भी प्रोफेशन इस चीज की गारंटी नहीं दे सकता कि मेरे से अच्छी जिंदगी मेरे बच्चों की होगी। ये दुनिया का एकमात्र प्रोफेशन है सर, ये गारंटी दे सकता है। सचिन तेंदुलकर से अच्छी, सचिन तेंदुलकर बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, क्रिकेट के भगवान हैं, लेकिन उनका बेटा रमेश तेंदु, अर्जुन तेंदुलकर नहीं कर पाया सर। अमिताभ बच्चन बहुत अच्छे एक्टर हैं, अभिषेक बच्चन भी बहुत अच्छे एक्टर हैं, बट अमिताभ बच्चन जैसा नहीं कर पाया। और डॉक्टर, अगर डॉक्टर की जिंदगी है, एक डॉक्टर की बहुत शानदार जिंदगी है, लेकिन वो जो डॉक्टर की जिंदगी है, वो डॉक्टर जब दुनिया से जाएगा, वो जिंदगी, वो पैसा, वो वो सिक्योरिटी, वो इनकम वो उसके साथ चली जाएगी। उसके बेटे को वो करने के लिए वही करना पड़ेगा जो डॉक्टर ने जीरो से किया था। लेकिन यहाँ पे एक सुरक्षा है सर, यहाँ पे एक गारंटी मिलती है कि जो जिंदगी आपकी है, आपसे बेहतर जिंदगी आपके बच्चों की होगी। इस चीज की गारंटी होनी चाहिए। रवि ओपी शर्मा जी को हमने सुना तीन दिन पहले, उन्होंने RCM को ज्वाइन नहीं किया था, उनके पिताजी ने RCM को ज्वाइन किया था। और जितना पैसा ओपी शर्मा जी ने RCM से कमाया ना, जितना पैसा, जितनी शानदार जिंदगी ओपी शर्मा जी ने RCM से जी, जिस पिन पे ओपी शर्मा जी RCM में पहुंचे, उससे बड़ी पिन पे रवि ओपी शर्मा जी हैं, जिन्होंने RCM को ज्वाइन नहीं किया। उनसे बड़ी इनकम ravi op sharma जी के घर पे आती है, जिन्होंने RCM को ज्वाइन नहीं किया। उनसे अच्छी जिंदगी ravi op sharma जी जीते हैं जिन्होंने RCM को। और एक और गारंटी दे रहा हूं, और रवि जी का जो बेटा है ना, वो रवि जी से भी अच्छी बड़ी बड़ी इनकम लेगा, बड़ी पिन पे पहुंचेगा, अच्छी जिंदगी जिएगा। इस चीज की गारंटी होनी चाहिए। ये सारी चीजें हमारे पास होंगी।
आज है, दस साल बाद नहीं होगी, कोई फायदा नहीं है सर उस चीज का। बट यहाँ पे एक श्योरिटी मिलती है, यहाँ पे सिक्योरिटी गारंटी मिलती है, ये सारी चीजें हमारे पास होंगी। अब आपके पास में पैसा है, आपके पास टाइम की फ्रीडम है, लोग आपको जानते हैं, सम्मान करते हैं, सिक्योरिटी भी है, फिर भी कंप्लीट कामयाबी नहीं है। पांचवी चीज, एक बहुत बड़ा दर्द होता है हर व्यक्ति के अंदर कि लोगों के लिए कुछ कर पाए, समाज के लिए, देश के लिए कुछ कर पाए। और ये एक ऐसा प्रोफेशन है सर, ये एक ऐसा बिजनेस है, यहाँ मैं, मैं मानता हूं जो RCM का एक नॉर्मल सा टेक्निकल अचीवर है, साधारण सा टेक्निकल अचीवर है, है ना। योगेंद्र रावत जी मेरे को दिख रहे हैं सर, तो वेलकम सर। जो RCM का एक साधारण टेक्निकल अचीवर है सर, साधारण टेक्निकल अचीवर मैं हिंदुस्तान के टाटा से ऊपर मानता हूं, अंबानी से ऊपर मानता हूं, बजाज, वालिया, बांगड़, उन सभी लोगों से ऊपर मानता हूं। क्यों ऊपर मानता हूं एक साधारण टेक्निकल अचीवर को? वहां पे उनकी एक लिमिटेशन है, वो दो लाख लोगों को रोजगार दे सकते हैं, ज्यादा करेंगे तीन लाख लोगों को दे देंगे, और दो चार फैक्ट्री लगाएंगे पांच लाख लोगों को रोजगार दे देंगे। लेकिन एक ऐसा बिजनेस है सर, यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है, यहाँ पे अनलिमिटेड है, सारा मामला अनलिमिटेड है। यहाँ पे आप चाहो तो करोड़ों लोगों को इस बिजनेस में ज्वाइन करा सकते हो, यहाँ पे चाहो करोड़ों लोगों के जीवन में बदलाव ला सकते हो। यहाँ पे वहां पे लिमिटेशन है, एक फैक्ट्री लगाएंगे उसमें पांच हजार लोग काम कर सकते हैं, पांच हजार को और रोजगार देना दूसरी फैक्ट्री लगानी पड़ेगी, लेकिन यहाँ पे कोई लिमिटेशन नहीं। इसी बिजनेस में इसी बारह सौ अस्सी या पंद्रह सौ दो हजार से ज्वाइनिंग करके आप हजारों लाखों लोगों को ज्वाइन करा के उनकी जिंदगी को बना सकते हैं। यानी आप अपने साथ अपने साथ बहुत सारे लोगों की दुनिया किसको याद करती है सर, जो दुनिया के लिए कुछ करके जाता है। तो जो पांचवी कंडीशन है सर, आप दूसरों के लिए कुछ कर सकते हैं, आप दूसरों की मदद हेल्प कर सकते हैं, दूसरों को अच्छा जीवन जी सकते हैं। बड़ा मजा आता है सर। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर सात साल पहले इस बिजनेस को ज्वाइन किया, बाथरूम चप्पल में था, और आज मेरे घर के आगे बाईस लाख रुपए की गाड़ी खड़ी है। किराए के घर में रहते थे, आज सत्तर लाख रुपए का घर हमने अपना अपनी सिटी के अंदर बनाया। बड़ी खुशी होती है। और वो बोलते हैं सर इसमें रोल अप्लायंस का है, इसमें रोल इस सिस्टम का है। ये बड़ी पावरफुल चीज है हमारे पास में, अगर इसको समझ लिया जाए। लोगों को नींद नहीं आती RCM में आने के बाद, जिनको खूब नींद आती है ना, समझो उसकी समझ में अभी RCM आया नहीं। हमारे को तो आज तक नहीं आई है, इक्कीस साल हो गए, रात को साढ़े ग्यारह बारह बजे सोते हैं, सुबह तीन साढ़े तीन चार बजे फिर नींद खुल जाती है। तो आज तक नींद नहीं आई क्योंकि समझ में आ गया था। तो कहने का मतलब है सर, आप लोगों के लिए कुछ कर पाए। अब ये सारी चीज आपके पास है तो भी आप कामयाब नहीं है। छठी चीज बहुत इंपॉर्टेंट चीज भी आपके पास होनी चाहिए, आपका हेल्थ बहुत अच्छा होना चाहिए, आपका शरीर बहुत अच्छा होना चाहिए, स्वस्थ होने चाहिए आप। पैसा भी है, गाड़ी भी है, बंगले भी हैं, लोगों के लिए भी काम कर सकते हैं, सिक्योरिटी भी है, लेकिन हेल्थ खराब है सर, वो सारी चीजें व्यर्थ हो जाएंगी। आप हेल्दी रहने चाहिए। और जितने भी सीनियर साथियों को देखोगे ना, वो आज से पंद्रह बीस साल पहले जैसे दिखते थे उससे कई ज्यादा यंग वो आज दिखते हैं। आप व्हाट्सएप को देखो, व्हाट्सएप की बाईस साल पुरानी फोटो देखो और आज की फोटो देखो, गारंटी जो लोग व्हाट्सएप को नहीं जानते ना, वो कहेंगे आज की फोटो को कहेंगे बाईस साल पुरानी है, और बाईस साल पुरानी वाले को कहेंगे वो आज की।
यंग होता है सर, यंग होता जाता है इस बिजनेस में। वत्साब आज ढाई घंटे तीन घंटे बैडमिंटन, एक डेढ़ घंटा सुबह खेलते, एक डेढ़ घंटा शाम को खेलते सर। बाईस साल पहले नहीं खेल पाते थे। क्यों नहीं खेल पाते? जो हमारे पास प्रोडक्ट है ना, ये चमत्कारिक प्रोडक्ट है। ऐसी ऐसी बीमारियां सर ये प्रोडक्टों से क्योर हो जाती हैं जो मेडिकल साइंस मना करती है। मेडिकल साइंस बोलती है बीपी की बीमारी ठीक नहीं हो सकती, शुगर की दवाई नहीं छूट सकती, लेकिन हमारे पास तो हजारों एग्जाम्पल हैं जिन्होंने बीपी की दवाई छोड़ दी है, जिन्होंने शुगर की दवाई लेना छोड़ दिया। क्यों? क्योंकि वो गामा ओरिजिनॉल को, nutricharge को रेगुलर यूज करते हैं। तो हेल्दी होने चाहिए, स्वस्थ रहने चाहिए। और यहाँ पे अगर आप हंड्रेड परसेंट प्रोडक्ट को यूज करते हो, इतनी पॉजिटिविटी होती है। देखिए बाहर की दुनिया में और आरसीएम की दुनिया में एक अंतर है। बाहर की दुनिया में आपका बिजनेस अगर आप कर रहे हैं, कोई ट्रेडिशनल बिजनेस कर रहे हैं, जैसे आपका बिजनेस बढ़ना शुरू होगा, जैसे देखिए वहां पे सिचुएशन अलग होती है, यहाँ पे सिचुएशन बिल्कुल अलग होती है। बाहर की दुनिया में जैसे आपका बिजनेस बढ़ना शुरू होगा ना, आपको नींद आना बंद हो जाएगी। बड़े बिजनेसमैनों को नींद नहीं आती। नींद आने के लिए, सोने के लिए उनको गोली खानी पड़ती है सर। उनको भूख लगना बंद, भूख खाना खाने के लिए गोली खानी पड़ती है उनको। कुछ टेंशन होना स्टार्ट हो जाती है, बीमारियां शरीर के अंदर आ जाती हैं। और जब बीमारियां, टेंशन स्टार्ट हो जाती, बीमारियां आ जाती हैं, जैसे जैसे बिजनेस बढ़ेगा वैसे वैसे सारी चीजें बढ़ती जाएंगी उनकी। लेकिन RCM बिजनेस में उल्टा होता है। जैसे जैसे आपका बिजनेस बढ़ेगा, आप रॉयल टेक्निकल से एमराल्ड बन गए, आपको खूब नींद आएगी। एमराल्ड से स्टार एमराल्ड, स्टार रूबी बन गए, खूब भूख लगेगी। आपने कभी देखा नहीं होगा ये सारी चीजें बाहर के बिजनेस में कि एक बिजनेसमैन अपनी दुकान में बैठ के तालियां बजा रहा है, कभी नहीं देखा होगा। यहाँ पे बड़े लोग हैरान होते हैं, ये कौन सा बिजनेस है, ताली बजाने से कौन से बिजनेस होते हैं, डांस करने से कौन से बिजनेस होते हैं, सीटियां बजाने से। अरे सर, डांस करने से, ताली बजाने से बिजनेस होते हैं, और बाहर की दुनिया से कई गुना ज्यादा बड़े बिजनेस होते हैं। तो यहाँ पे यहाँ पे उल्टा सिस्टम है। जैसे जैसे आदमी का बिजनेस बढ़ता है, उसके अंदर अगर कोई दो चार बीमारी होती भी है ना, वो खत्म हो जाती है। जो एक्साइटमेंट, बीमारी किसके शरीर पे होगी? जो चिंता करता है, जो खुश रहता है, डांस कर रहा है, एक्साइटेड है, उसके शरीर में बीमारी रह ही नहीं सकती। मेहमान किसके घर में आते हैं? जहां पे उसकी सेवा होती है। अगर आप मेहमान को पूछो ही नहीं तो अगली बार तो आएगा ही नहीं। तो कहने का मतलब है सर कि यहाँ पे इस सिस्टम के अंदर में अगर आपने सही ढंग से समझ लिया, ये बहुत पावरफुल चीज है। ये लाइफ को बदल सकता है, ये जिंदगी को बदल सकता है। सिर्फ थोड़ा सा कमिटमेंट के साथ, थोड़ा सा अपने अंदर बदलाव करके। देखिए, अगर बार बार कोई अपलाइन आपको बोलता है, उसके बाद आप किसी चीज को कर रहे हैं, इसका मतलब अभी आपके अंदर आरसीएम नहीं आया है। आप आरसीएम में आ गए हो, बट आरसीएम आपके अंदर नहीं आया। और आरसीएम में पैसा कब आएगा? आप आरसीएम में एक, एक करोड़ अस्सी नब्बे लाख लोग आरसीएम में आ गए, उनके घर में पैसा थोड़ी आ रहा है सबके घर में।
जिनके अंदर RCM आ गया है उनके घर में पैसा आ रहा है। और मैं चाहता हूं सर आपके अंदर RCM आना चाहिए। ये सीनियर साथी है ना, इन सब के अंदर RCM है, इनके खून में RCM है, इनके एक एक नस नाड़ी में RCM है। आप इनके ब्लड को चेक कराओ, ब्लड रिपोर्ट RCM पॉजिटिव ही आएगी, मैं गारंटी दे रहा हूं। और वो सारी चीज आपके साथ होनी चाहिए, ये सारी चीज आपके साथ हो सकती है। हमारी मेरी बेस्ट विशेज आपके साथ है। दो लाइनें मैं बोलना चाहूंगा लास्ट में, और उसके साथ मैं अपनी बात को खत्म करूंगा और अगेन मैं प्रमोद सर को इनवाइट करूंगा। एक बड़ी अच्छी शेयर है कि हो गई है पीड़ पर्वत सी पिघलनी चाहिए। इसके मायने क्या है? हो गई है पीड़ पर्वत सी। कुछ साथी एक छोटे से बिजनेस पे कुंडली मार के बैठे हैं, कुछ वाइटल पे ही तीन साल से कुंडली मार के बैठे हैं, कुछ स्टार पिन, छोटी सी पिन है स्टार की पिन, वहीं पे कुंडली मार के बैठे हैं, कुछ रॉयल्टी पे आके कुंडली मार लेते हैं, कुछ सर दर्द नहीं होता, मेरे को दर्द होता है। छोटी छोटी पिन सर वो तुरंत चेंज होनी चाहिए, इतना मुश्किल थोड़ी है। 500 प्रोडक्ट है हमारे पास में, वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट है, कितना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है, कितनी शानदार टीम है। आप लक्की हैं सर, लक्की हैं। जितने भी लोग मेरे सामने 300 कुछ 300 लोग बैठे हैं, लक्कीएस्ट पर्सन है दुनिया के। लक्कीएस्ट पर्सन क्यों है? 140 करोड़ लोगों के पास जो चीज नहीं है वो चीज आपके पास है। 140 करोड़ लोग इस इंडस्ट्री में अभी तक नहीं आए, आप इस इंडस्ट्री में आ चुके हैं। हमेशा उन 140 करोड़ लोगों से एडवांस रहोगे, हमेशा उनसे आगे रहोगे आप जिंदगी में। परमात्मा बड़ा देना चाहता है, इसलिए आप इस इंडस्ट्री में आए हो। जिनको देना नहीं चाहता उनकी समझ में नहीं आता RCM, वो मना कर देते, वो कहते बकवास है, पागल बनाने का धंधा है ना, बेवकूफ बना रहे हो, बुद्धू बना रहे हो। वो ऐसी बात उनके मुंह से निकलती है जिनको कुछ नहीं देना होता। परमात्मा बड़ा चीज देना चाहता है, इसलिए आप इस इंडस्ट्री में आए हो। ये दुनिया की सबसे खतरनाक इंडस्ट्री है, शानदार इंडस्ट्री है। अभी भी बहुत सारे लोग इस इंडस्ट्री से बहुत कुछ कर गए। आप सोच सकते हो सर, एक बाथरूम चप्पल पहन के आने वाला लड़का तीन करोड़ के घर में रहता है, तेईस सौ रुपए की नौकरी करने वाले लोग करोड़ों रुपए के घर में रहते हैं, शानदार जिंदगी जीते हैं सर। कभी प्रमोद सर के घर पे जाके देखना आप, तो ये अजूबा है, है ना। तो हो गई है पीड़ पर्वत सी पिघलनी चाहिए। अभी दर्द होना चाहिए सर पिन, इस बार एक पिन जंप मत करो, आप जितनी जंप कर सकते हो उतनी जंप करने का टारगेट बनाओ। आप शानदार इंडस्ट्री में हो और इस इंडस्ट्री में भी एक ऐसे बिजनेस पे हो जिस बिजनेस के लोग एग्जाम्पल देते हैं, RCM बिजनेस के। बाहर जब इस इंडस्ट्री की मीटिंग के लिए हम जाते हैं ना, कभी किसी ब्यूरोक्रेट से मिलना होता है तो बाकी सभी कंपनियों के लोग RCM के प्रोडक्ट को दिखाते हैं, कहते हैं सर इस तरह के प्रोडक्ट होते हैं हमारी कंपनियों में। उनको पता है सर यही एक ऐसे प्रोडक्ट हैं, rate wise, weight, quality wise सब में सुपर हिट है, सब में नंबर वन है, तो RCM के प्रोडक्ट ही दिखा। दूसरे दूसरी कंपनियों वाले लोग भी RCM के प्रोडक्ट दिखाते हैं, सर इस तरह के प्रोडक्ट होते हैं हमारी कंपनियों में। तो उसमें भी आप RCM बिजनेस में हो और RCM बिजनेस में भी आप एक ऐसी टीम में हो सर जिस टीम के एग्जाम्पल लोग देते हैं।
महालक्की पर्सन हो। इससे अच्छा जीवन में कुछ नहीं हो सकता। अब तो परमात्मा ही उतर के आएगा। अगर आज भी हम सीरियस नहीं है, आज भी हम काम करने के लिए तैयार नहीं है, इस तरह के ऑफर के ऊपर भी हम सीरियस होकर काम नहीं करते, फिर तो ऊपर वाला ही उतर के आएगा हमारे लिए, वही कुछ कर सकता है हमारा भला। तो थोड़ा थोड़ा सा अग्रेसिव हो जाओ सर। हो गई है पीठ पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। इस बार सर धमाका होना चाहिए, लाइन लग जानी चाहिए। हम थक जाएं सर सेलिब्रेशन करते करते, हम थक जाएं होटल बुकिंग करते करते, हम थक जाएं भीलवाड़ा का अरेंजमेंट करते करते, ऐसा होना चाहिए। और एक झटका बहुत होता है network marketing में, एक झटका आपके बिजनेस को कहीं से कहीं पहुंचा देता, कहीं से कहीं पहुंचा देता है। इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए, इस बार हो जाना चाहिए सर कमाल। सिर्फ हंगामा खड़ा कर देना हमारा मकसद नहीं, केवल मोटिवेट करना, केवल बातें बोलना, वो हमारा मकसद नहीं है सर। हमारा मकसद क्या है? हमारा मकसद है सूरत बदलनी चाहिए। जो साथी बैठे हैं ना, सबके सब बड़े बड़े अचीवर बनने चाहिए, सबके सब बड़ी बड़ी कामयाबी पे जाने चाहिए, सबके घरों में सबके करोड़ों रुपए के घर बने, सबके करोड़ों। क्या हुआ गुलशन में कुछ फूल खिले, मजा तब आएगा जब पूरे चमन में बाहर आएगी। तो सब सब काम, सब जब तो मजा आएगा ना। और यहाँ एक कुर्सी थोड़ी है, हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री कितने बन सकते हैं? एक बन सकता है, कुर्सी एक है। राष्ट्रपति एक बन सकता है, कुर्सी एक है। लेकिन स्टार रूबी तो हम लाखों बन सकते हैं, करोड़ों बन सकते हैं, जितने चाहे उतने बन सकते हैं। यहाँ पे एक कुर्सी नहीं है। सिर्फ हंगामा खड़ा कर देना हमारा मकसद नहीं, हमारा मकसद है सूरत बदलनी चाहिए। मेरे सीने में ना सही तेरे सीने में, लेकिन हो कहीं भी आग, ये आग लगनी चाहिए, आग लगनी चाहिए सर। बिना आग के देखिए ठंडे लोग जीवन में बहुत कुछ नहीं कर पाते, गर्म लोग, और गर्म किसको होना पड़ेगा? गर्म हम खुद को होना पड़ेगा। पानी की रोड पानी को गर्म नहीं करती, पानी की रोड खुद को गर्म करती, पानी अपने आप गर्म हो जाता है। खुद को गर्म करो सर, प्लानिंग करो अपनी टीम की कि किन लोगों का क्या किया जा सकता है कल रात तक, और उनके पीछे लग जाओ।
RCM The Dream World, transforming lives, transforming India, where dreams come true. Come join with us.